साठ क्वेश्चन करेंगे हम। पहला क्वेश्चन हमारा है कि बनास बेसिन का मुख्य क्षेत्र है वो कौन से जिले में है? बनास बेसिन यानी बनास नदी और उसकी सहायक नदियाँ जहाँ से बहती है वो मुख्य कौन से जिले में है? उदयपुर, भीलवाड़ा, टोंक या फिर कोटा में? पहले का राइट आंसर कौन देगा सर? कृष्ण जी धन्यवाद सर। राजेंद्र जी हाँ जी सर। ओके, पहले का हमारा सही उत्तर है जी, कौन बताएगा? वसीम खान जी जी बिल्कुल सही है। टोंक जो है वो मुख्य रूप से क्षेत्र है बनास बेसिन का जी। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर दो देखिए कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत संशोधन किया जा सकता है? मतलब कहने का मतलब है कौन से संविधान में उल्लेख किया गया है कि संविधान में संशोधन हो सकता है? नवीन जी आपका भी सही था सर, नरेश जी आपका भी सही है, दिनेश जी आपका भी सही है सर, वर्षा आपका भी सही है। चलिए दो का राइट आंसर बता दीजिए। संविधान संशोधन से संबंधित कौन सा अनुच्छेद है? बिल्कुल इजी सर जी, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ। ओके सर, ये हो जाएगा सही उत्तर। चलिए क्वेश्चन नंबर तीन, पंद्रहवीं लोकसभा में राजस्थान से कितनी महिलाएं चुनी गई थी? पंद्रहवीं लोकसभा में। नरेश जी, विष्णु, खुशबू, कुलदीप जी सर, पीछे वाला आपका बिल्कुल सही था। चलिए तीन नंबर क्वेश्चन का बता दीजिए सर, पंद्रहवीं लोकसभा में राजस्थान में कितनी महिलाएं हैं वो चुनी गई थी? चलिए बिल्कुल तीन सबका ए आ रहा है। रमाकांत जी आपका भी सही है। चलिए ए हो जाएगा राइट आंसर। और क्वेश्चन नंबर चार देखिए कि देश के सभी नागरिकों को विशिष्ट पहचान संख्या प्रदान करने वाली योजना का नाम क्या है? बिल्कुल इजी सा क्वेश्चन है, काफ़ी कोहराम मचा रखा है इस चीज़ ने, हमेशा न्यूज़ में चलता रहता है ये तो। जी बिल्कुल आधार हो जाएगा चार का भी। चलिए क्वेश्चन नंबर पाँच देखिए कि राष्ट्रपति भारत के वित्तीय आपातकाल घोषित कर सकता है किस अनुच्छेद के अनुसार? वित्तीय आपातकाल जो अभी तक एक बार भी नहीं हुआ है। कौन देगा पांच नंबर का सही उत्तर? नरेश जी, मनीष, भगवान, नवीन जी, रमाकांत जी। ओके सर, चलिए पांच का सही उत्तर है वो क्या हो जाएगा? अनुच्छेद तीन सौ साठ। ओके सर, चलिए डी है हमारा सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पे। छह नंबर देखिए कि 2010 में किस राज्य को स्टेट राज्य का राष्ट्रीय पर्यटन पुरस्कार दिया गया था? ये आया हुआ क्वेश्चन है एलडीसी में। स्टेट राज्य का राष्ट्रीय पर्यटन पुरस्कार 2010 में।
जी राजस्थान को दिया गया था, डी हो जाएगा। और ये एलडीसी में आया था पिछले एग्जाम में ये क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर सात देखिए कि भूरी दोमट मिट्टी है वो राजस्थान के कौन से क्षेत्र में पाई जाती है? अजमेर और जयपुर में, बीकानेर श्री गंगानगर, या फिर अजमेर जयपुर बीकानेर श्री गंगानगर चारों में, या फिर इनमें से कोई नहीं। पप्पी सिंह जी, जी सर, वसीम अकरम। चलिए सात का बता दीजिए सर, भूरी दोमट मिट्टी कहाँ पाई जाती है, कौन से क्षेत्र में पाई जाती है? भैरू जी अभी तक कोई ऐसी न्यूज़ नहीं है सर, जब भी ऐसी कोई न्यूज़ आएगी तो मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। चलिए सात का सही उत्तर हो जाएगा बीकानेर और श्री गंगानगर क्षेत्र में जो है इस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है इनमें से। चलिए आठ नंबर देखिए कि डूंगरपुर से शुरू होने वाली रेलवे लाइन राजस्थान के दक्षिणी भाग को किस बड़ी रेलवे स्टेशन से जोड़ देगी? रतलाम से, उदयपुर से, मुंबई से या फिर कोलकाता से? प्रमोद कुमार जी, जी आठ का सही उत्तर बताइए सर। मुकेश, विष्णु, रमाकांत, चंद्र सिंह जी, जी सर। ओके सर, रतलाम से जोड़ देगी, रतलाम डायरा सही आंसर हो जाएगा ये, ये भी आया हुआ क्वेश्चन है। चलो क्वेश्चन नंबर नौ कि किस जिले का लाल पत्थर प्रसिद्ध है? लाल पत्थर है वो कौन से जिले का प्रसिद्ध है? किसको नहीं मिली पीडीएफ? आपने चेक नहीं किया होगा सर, पीडीएफ तो कल ही अपलोड कर दी थी मैंने साथ में। ओके चलिए नौ का राइट आंसर क्या हो जाएगा? लाल पत्थर करौली का प्रसिद्ध है जी, बिल्कुल बी हो जाएगा यहाँ सही उत्तर हमारा। पूजा जी, हरियाणा जी के जी आपका भी सही है सर, कृष्ण जी आपका भी सही है। चलिए क्वेश्चन नंबर दस देखिए, धर्मत का युद्ध है वो किन दो शासकों के बीच लड़ा गया था? धर्मत का युद्ध हुआ तो दो भाइयों के बीच था, लेकिन यहाँ पे एक दारा सिंह का नाम नहीं दिया हुआ है। लक्ष्मी सेन जी आपका भी बिल्कुल सही है। भरत राठौड़, ओके सर। चलिए जसवंत सिंह और औरंगजेब के बीच हुआ था, तो बी हो जाएगा राइट आंसर। नहीं, काफ़ी लोग कह रहे हैं हमारा नाम नहीं ले, एक्चुअली प्रॉब्लम क्या हो रही है जी? ओके सर जी बिल्कुल लेंगे, चलिए कोई बात नहीं। चलिए ग्यारह नंबर देखिए, बिजोलिया आंदोलन का दूसरी बार प्रारंभ होने का कारण क्या था? बिजोलिया किसान आंदोलन जो तो, जो हुआ था वो दूसरी बार क्यों प्रारंभ हुआ था, क्या रीजन था इसके पीछे? ग्यारह का कौन देगा सही उत्तर? जी सोनलाल जी, दौलत राम जी, जी सर जी बिल्कुल चौरी कर की वजह से हुआ था, बी हो जाएगा सही उत्तर।
ओके, चलिए बारह नंबर देखिए कि मई उन्नीस सौ सैंतालीस को कालीबाई अपने अध्यापक को मुक्त कराने के दौरान पुलिस की गोली के द्वारा भून दी गई। यह वीर बालिका है, वो किस जिले से संबंधित है? जिन्होंने अपने गुरु के लिए बलिदान दिया था, कौन से जिले से संबंधित है कालीबाई? जी सर, बारह का सही उत्तर। महेश, घनश्याम, रेनू, के के जी, okay sir. Lakshmi, Naveen, Karan, Aman, okay sir. तो राइट आंसर डूंगरपुर हो जाएगा। चलिए सी है वो सही उत्तर है। और तेरह नंबर देखिए, खीमेल माता का मंदिर है वो राजस्थान के कौन से जिले में है? खीमेल माता का मंदिर, केकड़ी, सिरोही, पुष्कर, टोंक। ओके, तो तेरह का सही उत्तर है वो क्या हो जाएगा? ये बिल्कुल सिरोही में है, बी हो जाएगा राइट आंसर। चलिए चौदह नंबर देखिए कि किस संप्रदाय के अनुयायी धड़कते हुए अंगारों पर नृत्य करते हैं? विष्णु जी सही था सर आपका, बिल्कुल सुख समंदर ज्ञान जी सर। चलिए किस संप्रदाय के लोग जो हैं, अनुयायी जो हैं, वो धड़कते हुए अंगारों पर नृत्य करते हैं? चौदह का सही उत्तर क्या हो जाएगा? जी बिल्कुल जसनाथ, बी हो जाएगा राइट आंसर। और पंद्रह नंबर देखिए कि राजस्थान शैली की चित्रकला विकसित है वो कब हुई थी? सोलहवीं शताब्दी में, सत्रहवीं में, पंद्रहवीं में या फिर अठारहवीं शताब्दी के मध्य? पंद्रह का सही उत्तर। ओके, पंद्रह का राइट आंसर बिल्कुल सोलहवीं शताब्दी के दौरान हुई थी, ये हो जाएगा सही उत्तर। और सोलह नंबर है कि राजस्थान में निम्नलिखित किन जिलों में लाल लोम मृदा पाई जाती है? बांसवाड़ा, डूंगरपुर, अजमेर, जयपुर, या फिर बांसवाड़ा, डूंगरपुर, अजमेर, जयपुर में, या फिर इनमें से कोई नहीं। लाल लोम मृदा कौन से जिलों में पाई जाती है? सोलह का सही आंसर। जी राकेश जी, कविता, अंकित, रेनू, ओके सर जी बिल्कुल बांसवाड़ा और डूंगरपुर में ये हो जाएगा यहाँ सही उत्तर।
और क्वेश्चन नंबर अठारह देखिए, सॉरी सत्रह देखिए कि राजस्थान में कौन सा जिला है वो रेलवे सेवा से अछूता है। ये एक्चुअली क्वेश्चन आया हुआ क्वेश्चन है पहले का, हाल में थोड़ा इस चीज़, ये चीज़ें हैं वो चेंज हो गई है जी, बिल्कुल बांसवाड़ा हो जाएगा, ये आया हुआ क्वेश्चन है पीछे का। और अठारह नंबर देखिए कि निम्न खनिजों में किसके संबंध में राजस्थान का देश में एकाधिकार है, यानी कौन सा खनिज है सो जो सिर्फ राजस्थान में पाया जाता है, राजस्थान का एकाधिकार है। अठारह का सही उत्तर जी बिल्कुल शीशा जस्ता हो जाएगा अठारह का एक। क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखिए कि राजस्थान में सहकारिता आंदोलन उन्नीस सौ चार में सर्वप्रथम प्रारंभ कहाँ पर हुआ था? उन्नीस सौ चार में कहाँ पर प्रारंभ हुआ था? उन्नीस का राइट आंसर तो बिल्कुल भरतपुर और डीग में बी हो जाएगा सही आंसर। क्वेश्चन नंबर बीस देखिए, रिको एवं कोटड़ा राजस्थान में साउथ कोरियन इंडस्ट्रियल जोन की स्थापना की गिलोत में करेगी, यह स्थान किस जिले में है? तो बिल्कुल अलवर हो जाएगा राइट आंसर। और इक्कीस नंबर देखिए कि राजस्थान में औद्योगिक आधारभूत ढांचे के विकास, मध्यवर्ती उद्योग को ऋण एवं अंशु पूंजी प्रदान करने के लिए कार्य करने वाले संगठन का नाम बताना है। जी बिल्कुल रिको के द्वारा किया जाता है ये सारा। जी बिल्कुल उद्योगों को ऋण देना है, विकास से संबंधित कार्य करना है, उन्हें प्रोत्साहित करना है, प्रशिक्षण देना है, सारा काम रिको का होता है। बी हो जाएगा इक्कीस का राइट आंसर। और क्वेश्चन नंबर बाईस देखिए, रानी पद्मिनी किस शासक की पत्नी थी? रानी पद्मिनी किस शासक की पत्नी थी? जी बिल्कुल बाईस का सही उत्तर राणा रतन सिंह की। ये तो सबको याद हो गया होगा, मूवी देखी होगी सबने, है ना। चलिए कई मामलों में तो बड़े होशियार हो आप। चलिए क्वेश्चन नंबर तेईस देखिए, बीकानेर के किस शासक ने मुगलों की जीवन पर्यंत सेवा की थी? मालदेव ने, महाराजा राय सिंह ने, कल्याणमल या फिर गंगा सिंह ने? तेईस का सही उत्तर जी बिल्कुल महाराजा राय सिंह ने की थी। बी हो जाएगा राइट आंसर। प्राचीन राजपूताना में कई राजपूत जाट मुस्लिम राज्य शामिल थे। यह मुस्लिम राज्य कहाँ पर था जिस पर नवाबों द्वारा शासन किया गया था?
राजस्थान की एकमात्र मुस्लिम रियासत जो थी, जी बिल्कुल टोंक हो जाएगा राइट आंसर डी है, वो सही उत्तर है। और 25 नंबर देखिए कि उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में कुंवर मदन सिंह के नेतृत्व में किसानों ने कहाँ पर आंदोलन किया था? ये भी आया हुआ क्वेश्चन है, करौली में किया था, डी हो जाएगा सही उत्तर। और 26 नंबर है कि हरिभाऊ उपाध्याय ने राजस्थान का सी आर दास है किसको कहा था? राजस्थान का सी आर दास किसको कहा जाता है? 26 का जी बिल्कुल मुकुट बिहारी लाल भार्गव जी को कहते हैं, बी हो जाएगा राइट आंसर। भरत जी, किशन, तनु, कुलदीप, राजेंद्र, सरिता, संगीता, कुमावत जी। चलिए बी इसका सही आंसर है। और क्वेश्चन नंबर 27 देखिए कि 25 मार्च 1948 को संयुक्त राजस्थान में किस रियासत का विलय हुआ था? 27 का राइट आंसर। इसी टाइप का आरएस में क्वेश्चन आया था, उसमें इसी यही क्वेश्चन था, उसमें पूछा गया था कि कौन सी रियासत का विलय नहीं हुआ था, चार ऑप्शंस दे रखे थे, इसकी थोड़ी सी लैंग्वेज चेंज कर दिया। चलिए क्वेश्चन नंबर 27 का राइट आंसर प्रतापगढ़ का हुआ था, बी हो जाएगा सही उत्तर। प्रकाश जी, मनीष जी बिल्कुल। चलिए क्वेश्चन नंबर 28 है कि राजस्थान में अकबर की मस्जिद है वो कहाँ पर स्थित है? अजमेर या फिर आमेर में है, या किशनगढ़ में, या फिर बाड़मेर में? आमेर जयपुर और किशनगढ़ अजमेर जी। 28 का सही उत्तर जी बिल्कुल अकबर की जो मस्जिद है वो आमेर में है और आमेर जो है ये जयपुर में है, बी हो जाएगा इसका सही उत्तर। चलिए 29 देखिए कि वैष्णव धर्म के संप्रदाय ओवैसी राजस्थान के सबसे कम लोकप्रिय कौन सा संप्रदाय है? जी 29 जी जी हित हरिवंश राधा वल्लभ है वो सबसे कम है, वो लोकप्रिय संप्रदाय है, ये हो जाएगा। और 30 नंबर देखिए, ऐसा लोकवादी है जिसका निर्माण आधे, ये लोकवादी नहीं है लोकवाद्य होना चाहिए था, थोड़ा सा मिसप्रिंटिंग है ये। ऐसा लोकवाद्य है जिसका निर्माण है वो आधे कटे नारियल के कटोरे से होता है। ये 30 का राइट आंसर है जी बिल्कुल रावण हत्या का होता है, डी हो जाएगा सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर 31 देखिए कि जनगणना राजस्थान में 2011 की जनगणना के अनुसार लिंग अनुपात जो है वो कितना है? 2011 के आंकड़ों के अनुसार बताना है।
ओके, नौ सौ छब्बीस, इकतीस का बी। और क्वेश्चन नंबर बत्तीस देखिए कि नवंबर 2010 में आयोजित एशियाई खेलों में व्यक्तिगत नौकायन प्रतिस्पर्धा में स्वर्ण पदक प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय कौन थे, उनका नाम बताना है। जी बिल्कुल बजरंग लाल जी थे, डी हो जाएगा इसका सही उत्तर। और क्वेश्चन नंबर तैंतीस देखिए कि 2009 का केंद्रीय साहित्यकार अकादमी का राजस्थानी पुरस्कार जो दिया गया था उनका नाम बताना है, किनको दिया गया था ये। 2009 की बात करें, थोड़ा सा ध्यान देना ये। 33 जी बिल्कुल मेजर रतन सिंह जांगिड़ को दिया गया था ये, सी हो जाएगा इसका। जी प्रकाश जी, सुनीत वसीम, तेजाराम जी, विनोद, ओके सर। चलिए क्वेश्चन नंबर चौंतीस, गांधी जी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन की घोषणा कब की थी? सविनय अवज्ञा आंदोलन की घोषणा, चौंतीस का सही आंसर कौन देगा जी? हजारी राम जी, जी सर, अनुज शर्मा, पूजा बिश्नोई, कविता, मनीष, नवीन जी, ओके सर। कब राइट आंसर क्या हो जाएगा चौंतीस का? जी बिल्कुल 12 मार्च 1930 को ए हो जाएगा राइट आंसर। और क्वेश्चन नंबर पैंतीस देखिए कि लोकप्रिय अग्नि नृत्य का प्रारंभ व आयोजन मुख्यतः किया जाता है कौन से जिले में होता है? धौलपुर, बांसवाड़ा, बीकानेर या फिर दौसा में? कहाँ पर इसका आयोजन किया जाता है अग्नि नृत्य का मुख्य तौर से? ये जी बिल्कुल बीकानेर में किया जाता है, सी हो जाएगा। विजय जी, शिवानी, तनु जी बिल्कुल सही है आपका। लक्ष्मी जी, जी बिल्कुल। चलिए थर्टी सिक्स देखिए, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ पे है? अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय जी प्रकाश जी, मनोज, अनिल, सुमन, शिवानी, पप्पी सिंह जी, चलिए हेग में है जी, बिल्कुल सही है, सी हो जाएगा सही उत्तर। और अगला प्रश्न हमारा है कि राजस्थान सरकार ने विश्व धरोहर में शामिल करने के लिए कितने रूप दुर्गों की सूची भेजने की स्वीकृति दी है? ये भी आया हुआ क्वेश्चन है, पहले का है, सैंतीस का जी बिल्कुल छः। और अड़तीस देखिए, विश्व राजनीति में शीत युद्ध के समापन का मुख्य कारण क्या रहा था? शीत युद्ध की समाप्ति का जो रीजन था वो बताना है। अड़तीस का राइट आंसर जी बिल्कुल सोवियत संघ का विघटन हो गया था, बी हो जाएगा सही उत्तर।
और थर्टी नाइन देखिए, भारत का सर्वप्रथम पूर्ण साक्षर जिला कौन सा है? भारत का पहला पूरी तरह से साक्षर जिला कौन सा है? थर्टी नाइन जी बिल्कुल अजमेर है, ये हो जाएगा सही उत्तर। विनोद जी, पूजा, अनु, रघु, डिम्पल, पवन, सुनील, ओके जी। दयाल जी आपका भी सही है। चलिए चालीस नंबर देखिए, राजस्थान में एयर कार्गो कॉम्प्लेक्स है वो कहाँ पर स्थित है? राजस्थान में air cargo complex. Sangeeta ji, जी बिल्कुल। चालीस का सही उत्तर है वो हो जाएगा सांगानेर में है जी, बिल्कुल ये है वो सही उत्तर है इसका। चलिए इकतालीस नंबर देखिए, इजी सा क्वेश्चन है, हिंदुस्तान मशीन टूल्स है वो कहाँ पर स्थित है? हिंदुस्तान मशीन टूल्स जी इकतालीस का जी बिल्कुल अजमेर में है, डी हो जाएगा इसका सही उत्तर। और बयालीस देखिए कि दुर्गादास राठौड़ ने औरंगजेब ने किसको बचाया था? ये ने नहीं है, थोड़ा सा लैंग्वेज गलत है इसकी, औरंगजेब से होना चाहिए था ये। दुर्गादास राठौड़ ने औरंगजेब से किसको बचाया था? बयालीस का सही उत्तर जी बिल्कुल अजीत सिंह को बचाया था, महाराजा अजीत सिंह, ये हो जाएगा इसका सही उत्तर। और तियालीस देखिए कि स्वयंसेवी संस्था तरुण भारत संघ के संस्थापक कौन है? तरुण भारत संघ, इसके संस्थापक बताने हैं। रघु प्रताप जी, प्रजापत जी, जी सर। चलिए तियालीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा? जी बिल्कुल राजेंद्र सिंह, बी हो जाएगा सही उत्तर इसका। और तियालीस देखिए कि राम स्नेही संप्रदाय अपना फूलडोल महोत्सव है वो किस स्थान पर मनाती है? यह क्वेश्चन तो हमने कल भी किया था ना, रिपीट हो गया है, चलिए कोई नहीं। चौवालीस का सही उत्तर जी बिल्कुल शाहपुरा में, जो कि भीलवाड़ा में है, ये हो जाएगा सही उत्तर। श्यामलाल जी, जी अनुज रमाकांत हजारी, ओके सर। चलिए पैंतालीस देखिए कि तेरापंथी संप्रदाय है वो किस धर्म से जुड़ा हुआ है? तेरापंथी संप्रदाय, पैंतालीस का सही उत्तर जी बिल्कुल जैन धर्म से जुड़ा हुआ है, ये हो जाएगा राइट आंसर इसका। पप्पी सिंह जी, दीपिका, पूजा, भरत, सुमन, विक्रम, शिवानी, ओके सर। अब्दुल जी आपका भी सही है, गंगाराम जी आपका भी सही है। और छियालीस नंबर देखिए कि मालानी आग्नेय शैल समूह के कारण पनपा है।
छियालीस का सर जी, जालोर ग्रेनाइट उद्योग जो है ये राइट आंसर हो जाएगा एक नंबर। और सैंतालीस है कि चंबल नदी पर बने चारों बांधों में से पहला बांध जो राजस्थान मध्य प्रदेश सीमा पर स्थित है वो कौन सा है? चंबल नदी पर चार बांध बनाए गए थे, ठीक है। पहले बांध का बताना है जो कि राजस्थान और मध्य प्रदेश दोनों की सीमा पर स्थित है। जी बिल्कुल, सैंतालीस का राइट आंसर बता दीजिए। जी बिल्कुल, गांधी सागर बांध हो जाएगा। रिचपाल जी, सुनील जो करपाल जी आपका भी सही है। चलिए बी है उसका सही उत्तर हो जाएगा। ओके कुलदीप जी, प्रकाश, ओके सर बिल्कुल सही है। चलिए अड़तालीस देखिए कि जाखम डैम जो है, बांध जो है, जाखम बांध है वो राजस्थान के किस जिले में है? जाखम बांध बताना है, कोटा, प्रतापगढ़, उदयपुर या फिर जैसलमेर में। ये तो बिल्कुल इजी से आसानी से बता सकते हो। प्रतापगढ़ जी, सबका B B R, okay sir, Pratapgarh हो जाएगा राइट आंसर। चलिए फोर्टी नाइन देखिए कि शुष्क अग्नि का केंद्र जो है, शोध संस्थान जो है वो कहाँ पर है? फोर्टी नाइन जी प्रकाश जी, श्याम गहलोत, गोविंद, महेंद्र, शिवकांत, वसीम, शौकत, धर्मेंद्र, पूजा, रेखा, लक्ष्मी, ओके दयालराम जी, ओके सर बीकानेर हो जाएगा फोर्टी नाइन सी। और पचास नंबर देखिए कि राजस्थान के किस जिले में वहाँ के फसली क्षेत्र को 20% से अधिक भाग पर गेहूं की कृषि की जाती है। यानी टोटल जो कृषि का जो एरिया है, जो क्षेत्र है, उसके 20% से अधिक भाग पर गेहूं की कृषि होती है। कहाँ पर होती है ये बताना है। जी बिल्कुल हनुमानगढ़ में होती है, बी हो जाएगा इसका सही उत्तर। और इक्यावन नंबर देखिए कि राजस्थान का राजकोट बीकानेर के लूणकरणसर स्थान को कहा जाता है, इसका रीजन क्या है, कारण क्या है? लूणकरणसर को राजस्थान का राजकोट क्यों कहा जाता है? इक्यावन, क्योंकि यहाँ पर सर्वाधिक है मूंगफलियों का उत्पादन होता है, ये हो जाएगा इसका सही उत्तर। और बावन देखिए कि राजस्थान में भेड़ों की कितनी नस्लें पाई जाती है? राजस्थान में भेड़ों की नस्लें कितनी पाई जाती है? सात, आठ, छः या पाँच? रमाकांत जी, जी प्रकाश जी, सुशीला, मनीष, प्रकाश, ओके सर, भारत राठौड़। चलिए बावन का सही आंसर कौन देगा और सर? जी बिल्कुल आठ, बावन का बी हो जाएगा, आठ नस्लें पाई जाती है। चलिए तिरपन देखिए, राजस्थान में सर्वाधिक वन क्षेत्र है वो कहाँ पर है?
जी बिल्कुल, उदयपुर में सर्वाधिक है। उदयपुर के साथ जैसलमेर तो हो ही नहीं सकता, तो राजसमंद ही सही आंसर है, ये हो जाएगा राइट आंसर तिरपन का। और चौपन नंबर देखिए, काठ का रेन बसेरा महल राजस्थान के किस जिले में स्थित है? काठ का रेन बसेरा जोधपुर, झालावाड़, झुंझुनू या फिर बूंदी में? तो बिल्कुल झालावाड़ में है, बी हो जाएगा इसका सही उत्तर। और पचपन देखिए कि राजस्थान के राजाओं में वह कौन सा शासक था जो अपनी सेना के साथ अठारह सौ सत्तावन के संग्राम की सहायता करने हेतु राजस्थान से बाहर गया था? राजस्थान से बाहर गया था तो जी बिल्कुल बीकानेर का शासक था, जो कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में अंग्रेजों की सहायता करने के लिए राजस्थान से बाहर सेना लेके गया था। बी हो जाएगा इसका। और छप्पन देखिए, एक खंबा महल के नाम से प्रसिद्ध प्रहरी मीनार का निर्माण है वो किसके द्वारा करवाया गया था? प्रहरी मीनार जो है उसको एक खंबा महल भी कहा जाता है, उपनाम है इसका। इसका निर्माण किसने करवाया था ये बताना है। महाराजा अजीत सिंह के द्वारा करवाया गया था जी, बिल्कुल भी हो जाएगा। सीना, अमील, विनोद, सुमन, तारावंती जी बिल्कुल सही, चलिए बी हो जाएगा इसका राइट आंसर। और सत्तावन देखिए, गुर्जरों का तीर्थ स्थल है वो कौन सा है? गुर्जरों का तीर्थ स्थल बताना है जी। जी स्वाई भोज मंदिर जी बिल्कुल सही है, जो कि आसींद में है, ये हो जाएगा सही उत्तर इसका। चलिए क्वेश्चन नंबर अट्ठावन देखिए, बिल्कुल इजी सा है कि बाबा रामदेव जी की माता जी का नाम बताना है जी। रामसा पीर, सांप्रदायिक सद्भावना के देवता जी बिल्कुल सही। अट्ठावन के राइट आंसर जी बिल्कुल मेणादेव हो जाएगा, ए है सही उत्तर है। चलिए सेकंड लास्ट क्वेश्चन, सूड प्रबंध के लेखक बताने हैं कि सूड प्रबंध के रचयिता कौन थे, किसकी रचना है ये? कुंभा की है, कुंठा की है, तेज की है या फिर अत्रि की है? जी बिल्कुल कुंभा की रचना है ये, ये हो जाएगा। और ये रहा लास्ट क्वेश्चन आज के टेस्ट का, राजस्थान सिंधी अकादमी है वो कहाँ पर है? राजस्थान सिंधी अकादमी जी बिल्कुल, राजस्थान सिंधी अकादमी जी बिल्कुल भी हो जाएगा, जयपुर में है। ओके सर, तो ये थे साठ क्वेश्चन। पीछे तो जितने भी टेस्ट हुए थे आपने पीडीएफ ले ली होगी, ठीक है। अगर पीडीएफ नहीं ली है तो टेलीग्राम चैनल से पीडीएफ ले लेना। टेलीग्राम चैनल का अगर अभी तक आपको पता नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में जाइए, वीडियो के जस्ट नीचे इस प्रकार का जो चिन्ह दिख रहा है उस पर ओके कीजिए, नीचे टेलीग्राम के पास में लिंक मिल जाएगा, ज्वाइन कर लेना। अगर पहले से आपके पास टेलीग्राम है तो Prahlad Saran सर के नाम से आप सर्च करके ज्वाइन कर सकते हो, और जिनके पास पहले से ज्वाइन किया हुआ है वो पीडीएफ ले लेना सर, जितनी भी आती है, जितने भी लेसन होते हैं। और कल रेडी रहना फिक्स नौ बजकर तीस मिनट पे सौ क्वेश्चन का टेस्ट करेंगे कल, ठीक है, साढ़े नौ बजे। Okay, thank you, good night.